गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं आपको क्लोथिंग एंटेक्स्टाईल वीडियो 2 के द्वारा होम साइंस MCQ चैनल पर UGC NET, SLAT, CTAT या ग्रहे विज्ञान से सम्बंदित किसी भी प्रत्योगी परिक्षा को क्वालिफाई करने के लिए प्रश्णोत्र की तयारी कराने जा रही हूँ फर्स्ट कोशन है, G.O.T.S क्या है? यानि G.O.T.S. God's Stands For इसकी फुल फॉर्म है, ऑप्शन B, Global Organic Textile Standards सेकंड कोशन है, एक वस्तर कपड़े पर आर्टिस्टिक खतम निमलिखित प्रभाव पैदा करता है आप्शन है, आपके फर्स्ट है, सतह चालकता में सुधार सेकंड आप्शन है, कपड़े की सतह से पानी के अनुओं को खारिच कर दिया थर्ड ओप्शन है, एक फाइबर की विप्रीट एक इलेक्ट्रिक चार्ज विक्सित करता है और फोर्थ ओप्शन है, स्थिर निर्मान बढ़ाएं आपका सही उत्तर होगा ओप्शन B, जिसमें फर्स्ट और थर्ड को सही बताया गया है कोशन नमबर थ्री मिस्त्र के पारंपरिक परिधानों में शामिल है, गलेब्या, सेकेंड ओप्शन सबलाहा, थर्ड ओप्शन जबाला, फोर्थ ओप्शन है, ये लिख आपका सही आंसर होगा ओप्शन C, जिसके अकॉर्डिंग फर्स, सेकेंड और फोर्थ सही है कोशन नमबर फोर यार्न नमबरिंग के प्रत्यक्ष्य सिस्टम निम लिखित है, ओप्शन है कपास गिंती, सेकेंड ओप्शन है वर्स गिंती, थर्ड ओप्शन है डैनियर, फोर्थ ओप्शन है टेक्स आपका सही आंसर होगा option B जिसके according third and fourth सही है ये बहुत important question है यान counting का, यान numbering का ये question लगबग हर बार ही पूछा जाता है Question number 5 Assertion type question है Assertion A Cross dying बहुरंगिय कपड़ों का अत्पादन कर सकता है इसका कारण है कपड़े में दो या अधिक फाइबर प्रकार एक अलग प्रकार के डाई को स्विकार करती है आपके options है Option A दोनो A और R सही है Option B दोनो A और R गलत है Option C A सही है लेकिन R गलत है जबकि option D है A गलत है लेकिन R सही है तो बताईए आपका सही आंसर होगा Option A जिसके according दोनो A और R सही है Question No.6 Assertion A रबड की टाईल, तेल, तेल और सॉल्वेंट द्वारा प्रतिकूल रूप से प्रभावित होती है और इसलिए इसका प्योग रसोई काउंटर टॉप के लिए नहीं किया जाता है Reason है इसका आर, रसोई काउंटर रबड टाईल से बना सबसे उपर आसानी से श्यतिग्रस्त हो रहे है इसके Options है A गलत है और R सही है Option B A सही है और R गलत है Option C दोनो A और R गलत है Option D दोनो A और R सही है इसका सही आंसर है Option D यानि दोनो A और R सही है Question No.7 Denim के निर्माण में अनुक्रम क्या है Option है रसी या चादर ड्राइंग Option 2 में ड्राइंग Option 3 3 इंटू 1 ट्विल का उप्योग करके बुनाई Option 4 अनुभागिये या सीधे रसा पर वाशिंग Option 5 यानि का आकार बदलना इसके options दिये गए है Option A, B, C और D इसमें से सही आंसर है Option C जिसमें सबसे पहले 4 नमबर के पॉइंट को लिया गया है Question No.8 Azoic रंजियों के साथ छपाई का सही अनुकरम दें First है Dioxation Second है Clearing Napthol Third है Naptholation Fourth है Coupling या युगमन आपके आंसर क्या हो सकते हैं? Code में दिये गए हैं A, B, C और D सही आंसर है Option B जिसके according सबसे फर्स्ट आना चाहिए Third Point Naptholation Question No.9 Match दिये Match List इसमें List 1 में है Spools, B. Cops, C. Cones, D. Cocoon All List Second में First Point है Centerless Thread Package Second Point है Used Where Thread Consumption is High Third Point है Thread Cross Wound for Stability And Fourth Option है Smallest Package इसका सही आंसर है Option B यानि Spool के साथ Smallest Package आएगा Cops के साथ Thread Cross Wound for Stability आएगा जबकी Cones के साथ Used Where Thread Consumption is High आएगा और Cocoon के साथ Centerless Thread Package का Option आएगा Question No.10 Again Matching List है List 1 तेलिया रुमाल लिस्ट 2 में है Woven Shawl of Kashmir List 1 में अगें Kanikar Kalamkari Amlikar और लिस्ट 2 में है Printed or Painting Textile of Andhra Pradesh Embroidered Shawl of Kashmir Racist Died Fabrics इसका सही आंसर है Option B यानि तेलिया रुमाल का सही में होगा Racist Died Fabric Kanikar का सही में होगा Woven Shawl of Kashmir Kalamkari का सही में होगा Printed or Painted Textiles of Andhra Pradesh और अमली करका सही में होगा Embroidered Shawl of Kashmir Thank you all of you students हर दिन वीडियोस को देखें और सभी प्रशनों का सही से अभ्यास करें सभी प्रशनों को यदि आप चाहें तो अपनी कौपी में नोट करते जाएं और बात में भी कभी भी दुबारा अभ्यास करें धन्यवाद